तो आज हम सोशल मीडिया पे चल रहे एक ऐसे फ्रॉड के बारे में बात करने वाले हैं जिसमें हर मिनट या फिर हर एक सेकंड में किसी ना किसी के साथ ये सेम टू सेम फ्रॉड हो रहा है, जो कुछ टाइम पहले मेरे फ्रेंड के साथ भी हो चुका है और रिसेंटली मेरे साथ होते होते भी बचा क्योंकि मुझे पहले से मेरे फ्रेंड ने अवेयर कर दिया था, जिसका नाम है telegram prepaid task scam, जिसमें आप जितने मर्जी पढ़े लिखे हो, जितने मर्जी समझदार हो, आपको ये किसी ना किसी बहाने से फंसा ही लेते हैं। तो दोस्तों, अगर आपको भी WhatsApp पे कोई work from home या पार्ट टाइम जॉब का कोई मैसेज आता है, स्पेशली वो लोग अपने आप को गूगल प्रमोशन टीम से बताते हैं, तो इसको बिल्कुल भी आपको ज्वाइन नहीं करना है। तो ये फ्रॉड क्या होता है, कैसे होता है और अगर आपके साथ हो चुका है तो इसके लिए आपको क्या करना चाहिए, इन सब के लिए इस वीडियो को एंड तक पूरा देखना और ज्यादा से ज्यादा अपनी फ्रेंड और फैमिली के साथ भी शेयर जरूर करना, ताकि इस फ्रॉड को जल्दी से रोका जा सके और आप भी हमारी तरह किसी की हेल्प कर सके। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है मुकेश और आप देख रहे हैं infosuch यूट्यूब चैनल। तो आज हम सबसे पहले बात करेंगे कि ये फ्रॉड क्या होता है, कैसे होता है और उसके बाद इन पैसों को रिकवर करने का प्रोसेस जानेंगे। तो दोस्तों, कुछ दिन पहले मेरे एक WhatsApp पे मैसेज आता है पार्ट टाइम जॉब का, जो कुछ महीनों से काफी बार आ चुका था, लेकिन हर बार मैंने इसको इग्नोर किया क्योंकि मुझे पता था ये सिर्फ टाइम वेस्ट है। लेकिन जब इस बार ये मैसेज आया, मुझे अपने फ्रेंड की याद आई कि हाँ, उसने कुछ इस तरह के फ्रॉड के बारे में मुझे बताया था। मैं शौक हो गया कि मेरा नंबर इनको कहाँ से मिला, लेकिन शायद ये लोग रैंडमली किसी को भी मैसेज कर देते हैं या फिर कहीं ना कहीं से जुगाड़ कर ही लेते हैं। तो मेरी एक आपको एडवाइस है, अगर आप सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे एक्टिव रहते हैं, जैसे कि Facebook, Instagram, कोरा या किसी भी प्लेटफॉर्म, या फिर आप कहीं जॉब सर्च करते हैं या किसी चीज के लिए फीडबैक देते हैं, तो कहीं भी अपनी कॉन्फिडेंशियल डिटेल्स, स्पेशली आपका मोबाइल नंबर शेयर ना करें, क्योंकि ये लोग वहां पे एक्टिव रहते हैं और वहीं से आपकी सारी की सारी डिटेल्स को चुरा लेते हैं। और इनका मेन टारगेट होता है जो लोग जॉब सर्च कर रहे होते हैं, या फिर वो बुजुर्ग होते हैं, या फिर वो बच्चे होते हैं, या फिर वो महिलाएं होती है, ये लोग जल्दी से इनकी बातों में आ जाते हैं। तो अब मैं आपको अपनी मोबाइल स्क्रीन पे मैसेज दिखाता हूँ कि इन्होंने क्या मैसेज किया। तो फर्स्ट मैसेज में आप देख सकते हैं कि यहाँ लिखा हुआ है कि मेरा नाम ये है और मैं गूगल प्रमोशन डिपार्टमेंट से हूँ। दोस्तों, मोस्टली हर बार आपको किसी ना किसी लड़की के नाम से ही मैसेज आएगा और प्रोफाइल पिक्चर में भी किसी लेडीज की या बच्चे की फोटो लगी होगी जो एक जनरल फैमिली से हो, ताकि आपको ये विश्वास हो जाए कि ये एक सामने वाला जेन्युइन पर्सन है। साथ ही उसमें यह भी मेंशन था कि मैं पार्ट टाइम जॉब को प्रमोट कर रही हूँ, तो हर कोई सोचता है कि बैठे बिठाए अगर मुझे एक्स्ट्रा अर्निंग हो रही है तो क्यों ना इसको ज्वाइन कर लिया जाए। लेकिन इनका सेकंड मैसेज देखिए, उसमें क्या लिखा है कि इसमें आपको एज अ न्यू मेंबर दो सौ तीन रुपए मिलेंगे, जिसके लिए ना ही आपको कोई एक्सपीरियंस चाहिए, ना ही आपको कोई ज्वाइनिंग फीस देनी। तो दोस्तों, हम में से मोस्टली लोग यही सोचते हैं कि अगर वो लोग फ्री में हमें सब कुछ दे रहे हैं तो इसका मतलब वो सामने वाला जेन्युइन ही होगा, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता और यहीं से इंसान का फंसना स्टार्ट हो जाता है। इसमें आपको काम क्या करना होता है वो भी इन्होंने बताया कि सिर्फ आपको गूगल पे जाके रिव्यू देने होते हैं। जैसे किसी भी होटल या रेस्टोरेंट में जाके आप उसको फीडबैक या रिव्यूज देते हैं, five star rating, four star rating, और इसी तरह की रेटिंग आपको ऑनलाइन जाके देनी होगी, जिसके लिए आपको पैसे मिलेंगे, जिससे आप अपनी एक्स्ट्रा अर्निंग कर सकते हैं पांच दस हजार, बीस हजार, पच्चीस हजार, एक बहुत ही छोटा सा अमाउंट बताते हैं ताकि आप लोग आसानी से बिलीव कर लें और इसको ज्वाइन कर लें, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता। तो इस पूरे फ्रॉड को समझने के लिए मुझे इनकी हाँ में हाँ मिलानी पड़ी और मजबूरन मुझे इसको ज्वाइन करना पड़ा ताकि इस फ्रॉड से मैं सबको अवेयर कर सकूं, स्पेशली हमारी यूट्यूब पे infosuch फैमिली को, यानी कि आप। फिर दोस्तों मैंने इनसे अनजान बन के और बातें की कि मुझे पे आउट कैसे मिलेगा, कि जो मैं आपको काम करके दूंगा उसके पैसे मुझे कैसे मिलेंगे। तो इनका जवाब देखिए, जहां उन्होंने बताया कि जो भी बैंक अकाउंट आप यूज करते हैं उसमें हम आपकी पेमेंट को भेजेंगे, क्योंकि बैंक टैक्स पेमेंट को हैंडल करता है और जनरली ये लोग आईएमपीएस का यूज करते हैं ताकि पांच से दस मिनट में ही पैसे आपके अकाउंट में ट्रांसफर हो जाए, जिससे आप इनके ऊपर ट्रस्ट कर सकें। लेकिन ये मैसेज पढ़ के मुझे हंसी भी आई कि एक बंदा बिना पूछे ये बोल रहा है कि मेरी कंपनी फॉर्मल कंपनी है, यानी कि किसी कंपनी का कोई नाम नहीं है, किसी का कोई एड्रेस नहीं है, कोई वेबसाइट का लिंक नहीं है, सिर्फ अपने आप को एक फॉर्मल कंपनी बता देने से वो एक ट्रस्टेड कंपनी कैसे हो जाती है और लोग इसमें कैसे फंस जाते हैं। लेकिन दोस्तों ये फ्रॉड WhatsApp तक ही सीमित नहीं रहता। फिर मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन इनसे ये था, सारा का सारा काम ये WhatsApp के थ्रू ही होगा या मुझे फिर Instagram या टेलीग्राम जैसी कोई अलग से एप्लीकेशन डाउनलोड करनी पड़ेगी? क्योंकि मेरे फ्रेंड ने बताया था पहले आपको WhatsApp पे एक ये टास्क भेजते हैं, उसके बाद आपको अपने पैसे लेने के लिए टेलीग्राम डाउनलोड करवाते हैं और सेम टू सेम इनका भी मैसेज आया, जहां इन्होंने लिखा था कि आपको गूगल मैप में जाके सिर्फ रिव्यूज देने हैं, यानी कि रेटिंग देनी है और आपकी जो सैलरी होगी यानी कि जो पैसा होगा वो आपको टेलीग्राम पे दिया जाएगा, क्योंकि इनकी जो फाइनेंस टीम है वो टेलीग्राम ही यूज करती है। और नीचे इन्होंने तुरंत लिखा कि do you want to try, तो मैंने लिखा yes I want to try. और इसके बाद देखिए ये लोग कैसे फंसाने की कोशिश करते हैं। फिर चाहे आप जितने मर्जी पढ़े लिखे हो, जितने मर्जी समझदार हो, अगर यहाँ तक आप आ चुके हैं तो दोस्तों आपको ये फंसाने की कोई ना कोई ट्रिक ढूंढ ही लेंगे। अब जैसे ही मैंने यहाँ इनको ओके करके भेजा, इन्होंने तुरंत ही मुझे एक मैसेज कॉपी पेस्ट करके भेज दिया जो शायद सबको भेजा जाता है, जिसमें एक होटल का लिंक होता है और कैसे आपको रेटिंग देनी है उसके बारे में बताया जाता है। ये काम करने के बाद आप इनको स्क्रीनशॉट भेजेंगे, जैसा कि मैंने फटाफट से रिव्यू देके इनको स्क्रीनशॉट शेयर किया और तुरंत ही इनका मैसेज आ गया कि जो आपकी सैलरी दो सौ तीन रुपए थी एज अ न्यू मेंबर वो अब आपको मिल जाएगी, जिसके लिए आपको टेलीग्राम डाउनलोड करना होगा। तो जैसे ही मैंने टेलीग्राम इंस्टॉल किया, इन्होंने अपने स्टाफ की एक टेलीग्राम आईडी शेयर की और बताया कि ये हमारी रिसेप्शनिस्ट है, इनको जाके अपनी कॉन्टैक्ट लिस्ट में ऐड कीजिए और इनको वहां जाके एक ये वाला मैसेज कीजिए, I am here for my reward code, यानी कि ये रिसेप्शनिस्ट आपको एक सैलरी का कोड देगी जो इनके साथ WhatsApp पे शेयर करना है। जिसके बाद ये WhatsApp टीम वाले आपको एक सैलरी फॉर्म बना के देंगे जिसमें आपकी कुछ बेसिक डिटेल्स पूछी जाती है, जैसे कि नाम, जेंडर, एज, मोबाइल नंबर, जो मैंने सारी की सारी झूठ बोली थी सिर्फ अपने नाम को छोड़, जिसका रीजन भी मैं आपको आगे बताऊंगा ताकि ये लोग मुझ पर शक ना कर सके। और फिर इस सैलरी फॉर्म को फिल करके आपको टेलीग्राम वाली रिसेप्शनिस्ट को शेयर करनी होती है, जहां आपको दो सौ तीन रुपए का अमाउंट मिल सके। अब दोस्तों यहाँ तक WhatsApp वाले बंदे का काम खत्म हो जाता है और हमारी तरह ही ऐसे नए नए बंदे को ढूंढ के यहाँ तक इतना टास्क करवा के उनको टेलीग्राम पे रीडायरेक्ट करवा देते हैं, जिसके बाद टेलीग्राम टीम का फ्रॉड शुरू होता है। अब जैसे ही आप टेलीग्राम पे सैलरी फॉर्म को शेयर करते हैं उसके बाद आपको ये एक दोबारा से टास्क भेजते हैं सेम रेटिंग वाला, और उसको जैसे ही आप कंप्लीट करते हैं फिर आपसे ये बैंक डिटेल्स मांगते हैं, इसमें ये आपको दो सौ तीन रुपए का अमाउंट जिसे सैलरी बोलते हैं वो भेज सके। और हर किसी को अलग अलग दिया जाता है, जैसे मेरे फ्रेंड को दो सौ पच्चीस रुपए का अमाउंट मिला था, ऐसे ही किसी को दो सौ पांच रुपए, दो सौ तीन रुपए। तो यहाँ आप स्क्रीनशॉट देख सकते हैं कि मुझे दो सौ तीन रुपए का अमाउंट जो है वो क्रेडिट हो चुका था। और क्रेडिट होने के बाद आपसे ये स्क्रीनशॉट मंगवाते हैं ताकि एक इनका मेन ग्रुप है टेलीग्राम पे ही, वहां पे ये सारे के सारे स्क्रीनशॉट शेयर करते हैं जिसपे सारे लोग एक साथ ज्वाइन होते हैं। और मोस्टली लोग जब ये देखते हैं कि हर किसी को पैसे मिल रहे हैं तो उससे एक ट्रस्ट बिल्ड होता है जो इनके आगे वाले स्टेप के लिए बहुत ही जरूरी है, जिससे ये सभी लोगों को फंसाते हैं। अब एक बार आपके पैसे मिलने के बाद इनकी ट्रिक को समझिए। फिर ये रिसेप्शनिस्ट आपको तीन टास्क और भेजती है जिसमें आपको पचास रुपए टास्क के हिसाब से दिए जाते हैं, यानी कि हर एक रिव्यू पे आपको पचास रुपए मिलेंगे और जैसे ही आप तीन टास्क कंप्लीट करेंगे तो आपको डेढ़ सौ रुपए दोबारा से क्रेडिट कर दिए जाएंगे। और ये ऐसा इसलिए किया जाता है ताकि आपके ऊपर धीरे धीरे और ट्रस्ट बिल्ड हो सके। और फिर से मैंने इनके तीन टास्क को कंप्लीट किया, वो स्क्रीनशॉट शेयर किया और जिसके डेढ़ सौ रुपए मुझे मिल चुके हैं। तो, तो हम लोग यही सोचते हैं यार फ्री में इतना बढ़िया काम मिल रहा है और क्या चाहिए, लेकिन यही फ्री की लत आपको आगे जाके बर्बाद करने वाली है, क्योंकि इसके बाद नेक्स्ट स्टेप में ही इनका फ्रॉड करना स्टार्ट हो जाता है। इसके बाद जो आपको दोबारा से तीन टास्क भेजे जाएंगे उसमें एक टास्क आपका ऐसा होगा जो प्रीपेड ऑफर के नाम से होगा और बाकी के दो टास्क तो आपको सेम रिव्यू वाले दिए जाते हैं। और अब आपको अपने पैसे लेने के लिए, यानी कि जो पर रिव्यू पचास रुपए दे रहे थे उसको लेने के लिए आपको तीनों टास्क कंप्लीट करना जरूरी है। तो ये prepaid task होता क्या है जिसमें क्लियरली ये लिखा होता है कि अगर आप हजार रुपए इन्वेस्ट करते हैं तो हम आपको तेरह सौ रुपए देंगे। ऐसे ही मैक्सिमम आप दो लाख रुपए तक इन्वेस्ट कर सकते हैं जिसमें ये आपको दो लाख साठ हजार रुपए देते हैं। और मोस्टली लोग इसी स्टेप में आके इन्वेस्ट कर भी देते हैं क्योंकि वो लोगों का ट्रस्ट जो है वो ऑलरेडी बिल्ड हो चुका है, पहले उनको पैसे मिल चुके हैं। और अगर आप इनको इन्वेस्ट करने के लिए मना करते हैं तो ये आपको फोर्स करेंगे कि मिनिमम आप हजार रुपए इन्वेस्ट करके देखिए, जिसके लिए आपको तेरह सौ रुपए दिए जाएंगे। हम एक फॉर्मल कंपनी है, आप हम पे ट्रस्ट कीजिए, ऑलरेडी आपकी सैलरी आ चुकी है तो ऐसे ही आती रहेगी, आप इसके लिए बेफिक्र रहें। जो लोग यहाँ मना कर देते हैं इन्वेस्ट करने के लिए, इनके पास और भी नई नई ट्रिक्स हैं, जब तक वो आपको फोर्स करते रहेंगे जब तक वो आपसे फ्रॉड ना कर ले। तो जैसे ही मैंने इनको मना किया तो कुछ घंटों के बाद ही इनका दोबारा से एक मैसेज आया कि अगर आप इस टास्क को स्किप करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, लेकिन हमारी कंपनी की तरफ से अब आपको पचास रुपए पर टास्क की जगह पच्चीस रुपए एक टास्क के दिए जाएंगे। यानी कि हर एक रिव्यू पहले मुझे पचास रुपए दे रहे थे, अब इन्होंने घटाकर उसको पच्चीस रुपए कर दिया। और फिर से दो तीन बार आपको रिव्यू वाले टास्क देंगे और उसके बाद फिर से एक prepaid task शेयर कर देंगे। और अगर आप इस स्टेप में भी इसको स्किप करते हैं तो फिर आपको पांच रुपए पर रिव्यू देते हैं और बार बार आपको मैसेज करके फोर्स करेंगे। अगर आप prepaid task को नहीं करते तो आपकी सैलरी और कम कर दी जाएगी, इन फ्यूचर आपकी जॉब भी चली जाएगी। तो जो पहले नहीं फंसे थे यहाँ पे अब थोड़े बहुत लोग और फंस जाते हैं कि यार जब मेरी इतनी सैलरी आ चुकी है तो एक बार ट्राई क्यों ना कर लिया जाए। तो मिनिमम यहाँ लोग हजार, दो हजार, यहाँ तक कि पचास हजार, दो लाख रुपए तक भी लोग इन्वेस्ट कर देते हैं। तो दोस्तों पूरे फ्रॉड को समझने के लिए मुझे आगे ये जानना था कि ये लोग क्या करते हैं, तो मैंने भी इसके लिए हजार रुपए वाला टास्क ट्राई किया और इनको एक मैसेज किया और तुरंत ही इन्होंने एक यूपीआई आईडी शेयर कर दी जिसके ऊपर आपको पैसे भेजने होते हैं। और फिर आपको एक वेबसाइट का लिंक शेयर किया जाता है जो इन्हीं की वेबसाइट होती है और वहां जाके आपको रजिस्ट्रेशन करने के लिए बोलते हैं और साथ ही ये भी बताते हैं कि अगर आपने वहां पे कोई भी गलती करी तो हो सकता है कि आपका सारा का सारा पैसा अटक जाए या फिर आपको वो पैसा ना मिले। तो मुझे इनकी हाँ में हाँ मिलानी पड़ी। और दोस्तों मैं आपको बता दूं ये वेबसाइट भी इनकी फेक ही होती है और ये किसी भी वेबसाइट या एप्लीकेशन में पैसे ट्रांसफर ना करवा के सिर्फ एक दूसरे को पैसे ट्रांसफर करवाते हैं, इससे इनका कोई लिंक नहीं होता। और वो करने के पीछे एक वजह यह है कि कल को अगर इनकेस इनके ऊपर कोई पुलिस केस भी होता है तो इनको किसी भी तरीके से पकड़ा ना जा सके, क्योंकि इनकी कहीं पे कोई भी डिटेल्स नहीं होती। तो हम लोग एक दूसरे के साथ ही समझ लीजिए कि फ्रॉड कर रहे हैं कि ये जो दो सौ तीन रुपए का अमाउंट या कोई भी अमाउंट आपके पास रिसीव हो रहा है, ये पैसा भी किसी और का है और जो आप किसी को पैसा भेज रहे हैं वो भी आपका फ्रॉड हुआ पैसा है। क्योंकि यहाँ आप देख सकते हैं कि जब भी इन्होंने मेरे अकाउंट में पैसे क्रेडिट किए तो हर बार वो नाम और अकाउंट नंबर अलग अलग होता है, जो किसी कंपनी या फर्म का नहीं होता। अब ये हजार रुपए की जगह जो तेरह सौ रुपए मुझे मिलने थे वो काफी देर के बाद मुझे आ चुके थे, जिसके बाद इन्होंने और लालच दिया कि अगर आपको और ज्यादा एक्स्ट्रा इनकम करनी है तो आपको और ज्यादा prepaid task करने होंगे। और जैसे जैसे आपको पैसे मिलते रहते हैं वैसे वैसे आपका ट्रस्ट बढ़ता जाता है और यहाँ पे लोग दस हजार, बीस हजार, पचास हजार, यहाँ तक कि एक एक लाख, दो दो लाख रुपए भी लोग बिना देखे इन्वेस्ट कर देते। लेकिन मैंने यहाँ तेरह सौ रुपए के अमाउंट के बाद सब कुछ बंद कर दिया, जिससे मेरे को समझ आ चुका था कि अगर इन फ्यूचर मैंने कोई बड़ा अमाउंट इनको ट्रांसफर किया, या तो ये लोग मुझे ब्लॉक कर देंगे या फिर किसी ना किसी बहाने से कि आपका अमाउंट फंस चुका है या आपका बैंक अकाउंट फ्रीज हो चुका है और इस पैसे को निकालने के लिए और पैसे आपको ऐड करने पड़ेंगे। इससे जो पहले से दुखी है वो अपने पैसों को रिकवर करने के लिए और पैसे इन्वेस्ट कर देता है और ऐसे ही सब लोगों को फंसाने की कोशिश की जाती है और सेम टू सेम तरीका मेरे फ्रेंड के साथ भी उन्होंने फंसाने के लिए किया। तो अब आपको ये prepaid task scam समझ आ चुका है और ये क्यों होता है और कैसे होता है, ये सब कुछ आपको पता लग चुका है। अब मान लीजिए अगर किसी के साथ ये फ्रॉड होता है तो उसको क्या करना है, लेकिन उससे पहले मेरी हाथ जोड़ के आप सबसे रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करना और किसी भी तरह के लालच में मत आना, स्पेशली जब कोई आपसे इन्वेस्टमेंट करने के लिए बोलता है, चाहे फिर वो सौ रुपए ही क्यों ना हो, क्योंकि ये आपकी मेहनत का पैसा है और इसको आप बर्बाद ना करें। तो आपके पास कंप्लेंट करने का एक ही ऑप्शन होता है। तो अगर आपका भी कोई बड़ा अमाउंट इस तरह फंस गया तो इसकी कंप्लेंट आप साइबर सेल में जरूर करें, जिसके ऊपर मैंने एक स्पेशल वीडियो ऑलरेडी बनाया हुआ है, जिसका लिंक भी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में नीचे दिया हुआ है, वहां से क्लिक करके डायरेक्टली इस वीडियो को देख सकते हैं और यहाँ आप किसी भी तरीके के ऑनलाइन फ्रॉड की कंप्लेंट कर सकते हैं। तो जितना ज्यादा आप हो सके इस वीडियो को शेयर करें, जितना ज्यादा लोगों तक पहुंचेगा वो अवेयर होंगे और अवेयर होने की वजह से ही ये स्कैम रोक सकते हैं। इंफॉर्मेशन अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करके चैनल को Subscribe करना ना भूलें।